दोस्तों, आज मैं आपको आसान तरीके से सूजी और बेसन के लड्डू बनाना बताऊंगी। इन लड्डुओं को बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है और बहुत ही जल्दी ये लड्डू बनके तैयार हो जाते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम सूजी और बेसन से बहुत ही बढ़िया और मज़ेदार लड्डुओं को।
सूजी और बेसन के लड्डू बनाने के लिए एक कढ़ाई में डालेंगे डेढ़ कप बेसन, डेढ़ कप सूजी और साथ ही साथ डालेंगे हम आधा कप शुद्ध desi ghee. और हमें यहाँ पर इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिला लेना है और मिलाने के बाद इसको हमें लगभग 15 मिनट तक लो फ्लेम पे चलाते हुए अच्छे से भूनना है। तो हमें एक चीज़ का ध्यान रखना है कि लगातार चलाते रहना है, चलाना बिल्कुल नहीं छोड़ना है। अगर चलाना छोड़ देंगे तो बेसन कढ़ाई में जल जाएगा। बेसन भुनने की सबसे अच्छी पहचान होती है कि बेसन में से भीनी भीनी खुशबू आने लगती है। पंद्रह मिनट हो गए हैं और बेसन हमारा अच्छे से भुन गया है, तो इसको हमें यहाँ पर कढ़ाई में बिल्कुल नहीं छोड़ना है, तुरंत ही एक दूसरी परात में ट्रांसफ़र कर लेना है। इसको रख देते हैं हम रूम टेम्परेचर पर ठंडा होने के लिए। बढ़ते हैं और अब हम कुछ ड्राई फ्रूट्स को कर लेते हैं ग्राइंड। तो यहाँ पर एक जार में डालेंगे हम एक चौथाई कप काजू, एक चौथाई कप बादाम, एक चौथाई कप पिस्ता और इन सारी चीज़ों को करेंगे हम बारीक ग्राइंड। ये देखिए ड्राई फ्रूट्स का पाउडर हमारा हो गया है बनके तैयार और सूजी और बेसन का मिक्सचर भी हमारा ठंडा हो गया है। तो इस मिक्सचर में डाल देंगे हम बारीक ग्राइंड किया हुआ ड्राई फ्रूट्स का पाउडर, आधा कप नारियल का बुरादा, डेढ़ कप पिसी हुई चीनी और साथ ही साथ डालेंगे हम यहाँ पर एक चम्मच इलायची पाउडर और सारी चीज़ों को हमें यहाँ पर अच्छे से मिला लेना है। तो दोनों हाथों की मदद से अच्छे से मसलते हुए सारी चीज़ों को मिला लेंगे। तो ये यहाँ पर लड्डू का मिक्सचर हो गया है बनके तैयार। मिक्सचर में से लेंगे हम थोड़ा सा पोर्शन और उस पोर्शन को हम हाथों की मदद से इस तरीके से दबाते हुए करेंगे गोल गोल लड्डू बना के तैयार। ये हो गया है यहाँ पर हमारा लड्डू बनके तैयार और इसी तरीके से सारे लड्डू बना के हम तैयार कर लेंगे। अब इन लड्डुओं पे लगाएंगे थोड़ा सा चांदी का बर्क और ये जो चांदी का बर्क है आपको मिठाई वाले की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा और इसको लगाने से लड्डू की जो सुंदरता है वो बढ़ जाती है।
आशा करती हूँ आपको मेरी आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। तो जुड़े रहिए आप मेरे साथ, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट रेसिपी में। तब तक के लिए बाय बाय।